नमस्कार व्यूअर्स, बहुत स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं आपका फेवरेट शो Kahani Kursi Ki. मैं हूं सौरभ शर्मा, आपके साथ मेहमान हमारे साथ जुड़ चुके हैं हर्षवर्धन त्रिपाठी जी, राहुल महाजन साहब, प्रोफेसर संगीत रागी जी, समीर चौगांवकर साहब। बहुत स्वागत सर अब आप सभी लोगों का। खेल शुरू हो गया है। सरकार बनने से पहले टांग खिंचाई, टांग खींचने के साथ साथ हमको ये भी चाहिए, हमको वो भी चाहिए, अरे वो छूट गया था वो भी चाहिए, सब कुछ मांगा जा रहा है, सब मांगा जा रहा है।
मैं तो बोल रहा था सब मांगेंगे।
तो अब वो डिटेल धीरे धीरे आने लगी है। कल हम लोग ये बात कर रहे थे, देखिए इस सरकार में नरेंद्र मोदी को पहली बार गठबंधन की सरकार चलाने का अनुभव होगा। नरेंद्र मोदी जी देश के सबसे पके हुए मंझे हुए राजनेता हैं, सब जानते हैं, लेकिन ये जो खिलाड़ी हैं जो साथ में उनको इस बार सहयोगी मिले, ये भी कम नहीं है। टीडीपी के chandrababu naidu कभी अलग कभी पास, ऐसे ही Nitish kumar कभी प्यार कभी दुश्वार, सब कुछ चलता रहा इनका साथ साथ। और देखिए ना, मतलब जिसे आप कहते हैं ना, बिल्कुल शब्द इसको नेगेटिव सेंस में लिया जाएगा, लेकिन घाघ पॉलिटिशियन होता ना, मतलब भाई अब हम कुछ दे रहे हैं तो हमको चाहिए बदले में आपसे कुछ।
बिल्कुल।
ये तो जो तो सृष्टि का नियम है, कोई बात नहीं, तो इसके लिए इनको तो दोष नहीं दिया जाएगा। अब इनसे निपटेंगे कैसे मोदी जी, ये अब आज का सवाल है। पहले खबरें आपको बता दें, कल देखिए राष्ट्रपति का वो विदाई भोज भी हो गया जिसमें सारे मंत्रियों को बुलाया गया था, वहां प्रधानमंत्री गए, सारे मंत्री गए। अब उसके बाद वो इस्तीफा पहले ही दे चुके हैं। अब माना यह जा रहा है कि शुक्रवार तक शायद या उससे पहले मुमकिन है कि वो अपना जो है त्यागपत्र, वो अपना सरकार बनाने का दावा पेश कर देंगे और उसके अगले ही दिन वो शपथ भी लेंगे। ये सब कुछ इस हफ्ते में भी हो सकता है। खासकर ये जो सहयोगी गठबंधन के साथी हैं, ये तो और ईगर हैं, ये चाह रहे हैं जल्दी से जल्दी सरकार बना लीजिए किसी भी तरीके से। अब ये मांग क्या रहे हैं, सबसे बड़ा सवाल ये, उसके लिए आपको एक लिस्ट पहले बनानी पड़ेगी इस सरकार के प्रमुख सहयोगी। नंबर वन, सोलह सांसद वाले TDP chandrababu naidu, number two nitish kumar JDU,
TDP, JDU,
बारह वाले,
number तीन एकनाथ शिंदे,
सात वाले,
शिवसेना,
नंबर नंबर चार इसमें आ जाते हैं
जेडीएस,
चिराग पासवान पांच, पांच
चिराग पासवान, चिराग पासवान, चिराग
चिराग पासवान,
सांसद, पांच
पासवान के पांच हैं।
जेडीएस है फिर, हाँ।
सांसद,
इसके बाद आ जाती है जेडीएस, ऐसे ही दो दो एक एक
दो।
एचएएम,
वाले, <clears throat> हम हम वाले एक एक
आरएलडी, आरएलडी
हाँ तो फिर एक एक
फिर एक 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 वाले सब हैं,
नहीं नहीं आरएलडी दो वाले।
वाले सब है,
आरएलडी दो वाले हैं। तो ये जो कम से कम दो वाले हैं, कम से
आरएलडी दो है, फिर अपना दल एक है।
अपना था।
कम जो दो वाले हैं, ये कम से कम एक तो चाहेंगे हमको एक मंत्री बना दो, दो वाला जिसके पास सांसद है, ऐसे तो एक वाला भी चाहेगा कि हमको बना दो, लेकिन सारे एक एक वाले नहीं बनाए जा सकते। तो अब कैबिनेट मंत्रिमंडल क्या होता है? मंत्रिमंडल में देखिए टॉप से शुरू करते हैं। मंत्रिमंडल में सबसे ऊपर प्रधानमंत्री, प्रधानमंत्री के नीचे होती हैं चार पोस्ट, गृह मंत्री, वित्त मंत्री, रक्षा मंत्री और विदेश मंत्री, ये चार। अब पहला तो हो गया रिजर्व, उसके बाद जो चार हैं, मोदी जी इन चार में से किसी को कुछ देंगे इसकी गुंजाइश न के बराबर है, लेकिन क्या उसकी डिमांड होगी, इसकी गुंजाइश सौ प्रतिशत है, जैसे कहा जा रहा है। अब ये सब अभी जो सब जगह आप छपा हुआ सब पढ़ रहे हैं, मैं तो सब यहां पर उड़ेल दे रहा हूं, फिर उसमें से हम बता देंगे कि क्या सच है और कितना झूठ है उसमें से। जैसे कहा गया कि chandrababu naidu जो है वो डिफेंस मिनिस्ट्री और होम मिनिस्ट्री दोनों मांग रहे हैं, साथ में वो स्पीकर की पोस्ट भी मांग रहे हैं।
स्पीकर क्यों इंपॉर्टेंट है, लोकसभा का अध्यक्ष क्यों इंपॉर्टेंट है? याद कीजिए 1999 की सरकार, वाजपेयी जी प्रधानमंत्री थे, एक वोट से हार गए थे। उस वक्त स्पीकर किसका था? टीडीपी का। chandrababu naidu के जीएमसी बालयोगी साहब वो स्पीकर थे उस वक्त। उन्होंने क्या खेला किया था? गिरधर गमांग उड़ीसा के मुख्यमंत्री बने थे, जैसे अभी साथ में चुनाव हुए तभी भी हुए थे, वो सांसद भी थे और मुख्यमंत्री भी चुन लिए गए। कायदे से उनका वोट नहीं होना चाहिए था, भाई आप मुख्यमंत्री बन गए हो, लेकिन टेक्निकली वो सांसद भी थे। स्पीकर साहब ने अलाउ कर दिया कि आप वोट डाल सकते हैं, उनके एक वोट से सरकार गिर गई थी। ये होती है स्पीकर की ताकत, इसीलिए स्पीकर चाहिए भी। और आपने जो पीछे लोकसभा अभी देखी है, डेढ़ डेढ़ जो सांसद एक बार में सस्पेंड हो रहे हैं, तो स्पीकर का रोल तो बहुत महत्वपूर्ण है। नहीं, जो सारे बिल होते हैं वो पास होते हैं, आ, अब वो शोर शराबे के बीच में होंगे या नहीं होंगे, किसी कमेटी को डाले जाएंगे, स्पीकर का इस सब में बड़ा महत्वपूर्ण रोल है। इसलिए टीडीपी स्पीकर भी चाह रही है। तो आप पहले लिस्ट बनाते हैं साहब टीडीपी क्या क्या चाह रही है। मेरे पास जो एक थोड़ी क्रेडिबल रिपोर्ट है उसके हिसाब से जो, जो अपनी फरमाइश दी है हर्षवर्धन जी, टीडीपी की पहले बात कर रहा हूं। स्पीकर, स्पीकर के साथ साथ वो मांग रहे हैं road transport, agriculture, rural development, IT communication, health, education, housing, urban development और minister of state for finance. एक दो तीन चार पांच छह सात आठ,
फिर बचा क्या सर? सारे
यही है।
आठ। इन आठ में से जो कम से कम पर वो राजी होंगे, बोला जा रहा है पांच, कि पांच हमको न्यूनतम चाहिए। बताइए मुझे, व्यवहारिक है क्या?
नहीं देखिए, ऐसा होने वाला नहीं है। और पिछली बार भले हम ये कहें कि दो सौ बयासी और तीन सौ तीन पे थे तो अपनी शर्तें थी, लेकिन अगर कोई भी फॉर्मूला तय होगा तो एक फॉर्मूला ये तय होता है कि आप कौन-कौन सी पार्टियां हैं, सबको कम से कम एक कैबिनेट मंत्री जरूर दें अगर आपका वो सहयोगी है और आपके साथ है। दूसरा फॉर्मूला तय होता है कि क्या छह सांसद, चार सांसद, पांच सांसद, आठ सांसद, एक ऐसा फॉर्मूला तय किया जाए जिसपे एक कैबिनेट मंत्री दें। अगर दूसरे लोगों के पास नहीं है तो एक राज्य मंत्री देने की बात होती है। फिर तीसरा फॉर्मूला क्या होता है? तीसरा फॉर्मूला ये है कि ये एक पार्टी है, अगर यही अकेले नहीं रहेगी तो सरकार बनेगी या बिगड़ेगी। अब इन तीनों फॉर्मूले पर कौन-कौन लोग फिट बैठते हैं? chandrababu naidu, Nitish kumar दोनों ही इस फॉर्मूले में कहीं ऐसे नहीं है कि वो रहेंगे तभी सरकार बनेगी, वो नहीं रहेंगे तो गिर जाएगी, ऐसा नहीं होने वाला है। भारतीय जनता पार्टी ने जिस तरह से निर्दलीय और छोटी पार्टियों का समर्थन जुटाया है, जिन आठ सांसदों की बात हम लोग परसों कर रहे थे कि अगर ये दोनों निकल जाए सोलह बारह अट्ठाईस, तो उसमें से नंबर जो घटता है उसमें आठ सांसद चाहिए, वो भारतीय जनता पार्टी ने जुगाड़ कर लिया। लेकिन क्या chandrababu naidu जो आंध्र प्रदेश में अपनी सरकार में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुंचे, इसके लिए अपना शपथ ग्रहण तक टाल के बारह तारीख को कर लेते हैं, वो क्या ऐसा कोई टकराव चाहेंगे? वो chandrababu naidu जिनको अभी वहां बहुत मुश्किलों से जूझना पड़ा है, और भले ही भारतीय जनता पार्टी की वहां जो जीत है वो chandrababu naidu और पवन कल्याण की वजह से है, लेकिन दोनों को पता है कि जो सेंटिमेंट बनाया है उसमें भारतीय जनता पार्टी की भी बड़ी भूमिका रही है, तो क्या वो उस सेंटिमेंट से इतर जाना चाहेंगे? Nitish kumar की भी वही स्थिति। अब आप आते हैं मंत्रालय पर।
एक चीज यहां जोड़ दूं, आपने बिल्कुल ठीक कहा, नंबर के लिहाज से अनिवार्य, ये, ये लोग जो हैं ऐसा नहीं है कि मजबूरी है, है भी थोड़ी बहुत, लेकिन लेकिन दोनों अलग नहीं होना चाहेंगे ना, दोनों चाहते हैं एक दूसरे को।
नहीं नहीं, है है, ऐसा नहीं कि नहीं, ऐसा नहीं है। दोनों चाहते हैं, दोनों चाहते हैं, लेकिन अगर आप ये सूची जो गिना रहे हैं तो क्या भारतीय जनता पार्टी पूरी पार्टी घर में बैठ जाएगी?
हाँ इसीलिए। बिल्कुल नहीं।
मैं नहीं समझ पाता हूं ऐसी किसी सूची पे। और मैं देखिए, मैं इस मामले में नहीं मानता कि इस क्रूशियल बार्गेनिंग को कोई भी डिस्क्लोज करना चाहेगा। वो ये ये जरूर हो सकता है कि ये डिस्क्लोज
ये कहीं ये कभी डिस्क्लोज नहीं होती है, ये तो बातें बात बाहर रिपोर्टर लोग कोशिश करते हैं तो आती रहती हैं, आती रहती हैं।
कोशिश करते हैं और वो कहेंगे, लेकिन ये तो मैं मान सकता हूं कि वो कहेंगे कि भाई हमको कम से कम तीन बर्थ चाहिए। यहां मैं मान सकता हूं कि एक कैबिनेट या दो कैबिनेट या दो राज्य मंत्री, लेकिन कोई कहे कि हमें ये ये मंत्रालय चाहिए, मैं ये नहीं नहीं मैं बता रहा हूं, मैं बता रहा हूं, वो तब होता आता है जब आपको लगता है कि चलो एक मंत्रालय दो मंत्रालय देके काम चलेगा।
होता आया है सर, होता आया है। हाँ।
आप जिसको चार सबसे महत्वपूर्ण कहते हैं, जो अब तो खैर वो भी संग्रहालय बन जाएगा इस कार्यकाल में, लेकिन जो नॉर्थ ब्लॉक साउथ ब्लॉक के चार सबसे बड़े मंत्रालय होते हैं, जिनमें हम विदेश कहते हैं, रक्षा कहते हैं, गृह कहते हैं और वित्त कहते हैं, उन मंत्रालयों में आप अगर ये देखेंगे कि भारतीय जनता पार्टी कोई छोड़ और होगा तो वो एकमात्र डिफेंस मिनिस्ट्री हो सकती है, एकमात्र।
आप मान सकते हैं उन चार में से एक, एक डिफेंस भी दी जा सकती है, दी जा सकती है।
बिल्कुल डिफेंस में कोई इशू ही नहीं है, बिल्कुल दी जा सकती है, मुझे इसमें कोई भ्रम नहीं दिखता, डिफेंस दी जा सकती है।
मुझे तो बिल्कुल लगता है कि नहीं दी जा सकता कुछ भी उनमें से।
दूसरा, रेल मंत्रालय भी वो दे सकते हैं, क्योंकि रेल मंत्रालय का जो जिसको कहते हैं ना कि मंत्री जो काम क्या करना है और उसका एजेंडा जो है वो पहले ही सेट है।
अरे आप ही
लेकिन जैसे ही आप कहेंगे और दूसरे सारे मंत्रालय, मतलब जिन मंत्रालयों की आप बात एक लाइन से कर दिए, तो मुझे नहीं लगता कि भारतीय जनता पार्टी वो दे देगी, तो वो अपने लोगों तक कैसे पहुंचेगी।
जेडीयू मांग रही है railway, agriculture industries, rural development, सब किसानी से जुड़ा मांग रही है।
मुझे लगता है कि जेडीयू को रेलवे मिल सकता है और जो टीडीपी है उसको डिफेंस मिल सकता है। हो सकता है कि लोकसभा अध्यक्ष का पद दे, हालांकि मुझे लगता है कि बहुत क्रूशियल है लोकसभा अध्यक्ष, उस पर बचेंगे।
सर डिफेंस भी कैसे दे दें? डिफेंस डिफेंस अभी आप चीन पाकिस्तान सबकी हालत देख रहे हैं, इस सरकार के अंदर उस किस्म की ओवरसाइट चलती है प्रधानमंत्री की निगरानी के अंदर।
देखिए
बड़ा टॉप फोर में से पहले मुझे बताइए कोई दिया जा सकता है क्या?
देखिए मैंने प्रधानमंत्री कार्यालय बहुत समय तक कवर किया तो मैं आपको उस लिहाज से बताता हूँ।
बिल्कुल।
फॉर्मूला क्या बनता है? फॉर्मूला बनता है कि आपके कितने सांसद हैं, उसको कहीं तरह से फॉर्मूला बनाया जाता है, चार सांसद पे एक मंत्री, ऐसे कुछ फॉर्मूला बनाया, तीन सांसद पे एक मंत्री, ऐसे फॉर्मूला एक बनाया जाता है जो सब पार्टियों मैं बोलो, मैं ये बोला, मैं एक आइडिया दे रहा हूँ कि ऐसे बनाया जाता है कि इतने सांसदों पर एक मंत्री, ऐसे ही बनाया जाता है जो सब पार्टी जो घटक दल होते हैं उन पर लागू किया जाता है।
तो चार पे भी बनाया तो टीडीपी को चार में बनता है। ओके।
फिर होता है एमओएस के कितने, उसके जुड़े हुए एमओएस कितने। देखिए मुझे जहां तक समझ है, एक तो गृह मंत्रालय कभी कोई किसी को नहीं देता क्योंकि उसमें बहुत सारे चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं, तो वो किसी को नहीं दिया जाता है।
ओके।
वित्त मंत्रालय किसी को नहीं दिया जाता है। ये दो बड़े सेक्रोसेंट मंत्रालय हैं। अब एक और कि किस तरह से फिर बांटा किस तरह से जाता है, ये पार्टियां जो घटक दल के
डिफेंस और डिफेंस और विदेश दिया जा सकता है, विदेश भी नहीं दिया
विदेश भी नहीं दिया जाता। तीन आपने चार बोले ना, देखिए जो चा, चार आपने मंत्रालय बोले उसमें डिफेंस कभी दिया गया है, अदरवाइज वो भी नहीं दिया गया।
मुझे लगता है डिफेंस के अलावा कोई चार में गुंजाइश नहीं।
वो भी क्योंकि जॉर्ज फर्नांडिस थे, उनके साथ वैसे संबंध थे, वो इसलिए
जॉर्ज फर्नांडिस को दिया या यूपीए में मनमोहन वो मुलायम सिंह यादव बने
मुलायम
मुलायम सिंह को भी गया है।
थे।
सिंह यादव थे, तो उसलिए उस तरह के लोगों को दिया गया था। अब बात आती है कि और क्या फॉर्मूला होता है। बात ये होती है कि ये पार्टियां जो घटक दल होते हैं ये बोलते हैं कि हमने पास्ट में कौन कौन से मंत्रालय चलाए हैं, ये एक फॉर्मूला दिया जाता है।
अच्छा,
जैसे अगर आप शिवसेना की बात करेंगे, स्टील का मंत्रालय, हैवी इंडस्ट्रीज का मंत्रालय, इस तरह के मंत्रालय उन्होंने चलाए हैं। आप अगर पासवान की पार्टी की बात करते हैं तो पासवान की पार्टी ने आपका स्टील मंत्रालय चलाया है, रेलवे बताया है,
पासवान जी की पसंद बताई जा रही है जो उनके पिताजी के पास मंत्रालय रहा था, वो
स्टील का था ना, food
वही food
food processing, Ramvilas Paswan, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन,
food processing था, स्टील भी था,
public
public distribution
हाँ हाँ,
food processing तो हरसिमरत के पास।
तो हरसिमरत कौर का था पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन, हाँ सील भी रहा था, तो वही चाह रहे हैं शायद,
और स्टील भी रहा था उनके पास, तो स्टील भी रहा था, रेलवेज भी कभी रहा था। तो उस तरह के ये पास में क्या क्या आपको मिला है पहले, ये एक क्राइटेरिया होता है कि हमने ये मंत्रालय चलाया, हमारे को ये मंत्रालय चाहिए। अब बात आती है कि बाकी मंत्रालय जो होते हैं, जैसे एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री है या बाकी मिनिस्ट्रीज हैं, ये दी जाती हैं फिर जो घटक दलों को दिए, फिर एमओएस दिए जाते हैं। अब एक चीज और है, आईटी, जहां तक मुझे बीजेपी की समझ है, आईटी और रेलवेज वो नहीं देना चाहेंगे।
क्योंकि इनमें बड़े इनके दिल के करीब प्रोजेक्ट चल रहे हैं, बुलेट ट्रेन का काम चल रहा है, बहुत सारी और तरह तरह की ट्रेनें लॉन्च होनी है।
इनके बहुत सारे प्रोजेक्ट्स हैं, बहुत सारे प्रोजेक्ट्स, हाँ बहुत सारे। तो आईटी और रेलवेज जो है वो अपने पास रखना चाहेंगे कि आईटी में एक और बात हो रही है कि हम चिप की ओर जा रहे हैं, तो ऐसा बहुत सारे।
सर ऐसा ऐसे तो ऐसे तो हर मंत्रालय में वो कुछ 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 कर ही रहे थे,
देखिए, कोई मंत्रालय ऐसा नहीं
और उसके
सर मैं एक जोड़
है
बाद अगर
देता हूँ इसमें एक लाइन,
जिसके ज़रिए आप
ऐसी कोई बात होती है ना,
मैं जोड़ देता हूँ सर।
लेकिन अब मजबूरी है, कुछ तो छोड़ना ही पड़ेगा
और नहीं कुछ और
जिसके
ना।
सर मैं दो तीन लाइन जोड़ देता
ज़रिए आप पहुँचना
कुछ और होती है तो एमओएस
हूँ
नहीं चाहते हैं।
दे देते हैं, ज्यादा एमओएस दे नहीं, ज्यादा एमओएस दे देते हैं, कम कैबिनेट मिनिस्टर देते हैं, फिर
एमओएस पर ये लोग मानेंगे मुझे इस पर
सर, मैं दो दो तीन
उस तरह से होता है।
एक बार कोई खबर समीर जी,
मैं दो तीन देखिए सर, जो चार मंत्रालयों की बात आ रही है, सीसीएस के पार्ट होते हैं, कैबिनेट कमेटी ऑफ सिक्योरिटी के पार्ट होते हैं, सारे बड़े डिसीजन सीसीएस के अंदर ही होते हैं। तो जनरली और क्या ऐसा कोई फॉर्मूला नहीं होता सर, सारा फार्मूला राजनीतिक नफा नुकसान के हिसाब से होता है। चालीस सांसदों वाले को भी देश का प्रधानमंत्री बना दिया जाता है जरूरत पड़ने के ऊपर। ऐसा कोई जरूरी नहीं है कि आपके पास सांसद इतने होना चाहिए।
वो तो मजबूरी है आपकी, कितनी आप कितनी मजबूरी मानते हो आप?
तो वही मजबूरी, मजबूरी कैसे देख, पार्टी, रूलिंग पार्टी जिसके पास सबसे बड़ा सांसद है वो उसकी मजबूरी देखती है। और हमें यह नहीं भूलना चाहिए कि भारतीय जनता पार्टी के पास दो सौ चालीस सांसद है, भारतीय जनता पार्टी को सिर्फ बत्तीस सांसदों की भी जरूरत है अपने बहुमत के लिए। इसलिए वो Nitish kumar के बारह सांसद, तेलुगु देशम के सोलह सांसद और इसके शिवसेना के सात सांसद के दम पे उसका बहुमत पूर्ण हो रहा है। चिराग पासवान को एक और ले लेंगे, इसके बाद वो किसी को भी भाव देने की कोई जरूरत नहीं है, चाहे फिर वो अपना दल हो, चाहे वो जीतन राम मांझी का एक सांसद हो।
उनकी तो मैंने बात ही नहीं की, मैंने तो बात ही इन चार की की है।
तो सिर्फ इन तीन लोगों को जोड़ेंगे। और आप देखिए दोनों की मजबूरी क्या है। chandrababu naidu को दिल्ली में कोई इंटरेस्ट नहीं है, chandrababu naidu का पूरा फोकस आंध्र प्रदेश में, वो वहां की राजनीति जो पांच साल उन्होंने भुगता है वो वहां पे आपको मजबूत करना चाहते हैं और चाहते हैं कि पांच साल बाद जब मैं सत्ता में लौटूं तो मेरा बेटा नारा लोकेश वहां का मुख्यमंत्री बने।
वो एक चीज जो चाहते हैं सबसे महत्वपूर्ण, वो चाहते हैं कि मुझे मेरी नई राजधानी अमरावती बनाने के
तो
बिल्कुल।
लिए पैसा दो।
तो पैसा पैसा सिर्फ अमरावती के तो नहीं मिलेगा ना। उन्होंने गठबंधन क्यों छोड़ा था? उन्होंने गठबंधन इसलिए छोड़ा था ना कि वो चाहते थे कि आंध्र प्रदेश को स्टेटस दिया जाए, भारतीय जनता पार्टी ने दिया नहीं, वो छोड़ के चले गए।
स्पेशलिस्ट।
Nitish kumar भी लगातार प्रधानमंत्री मोदी से ये मांग कर रहे थे कि बिहार को स्टेटस स्टेट का दर्जा दिया जाए, वो दिया नहीं गया। दोनों की मजबूरी है, दोनों पैसा उसके लिए चाहते हैं अपने स्टेट के लिए। प्रधानमंत्री मोदी उनसे कहेंगे कि भाई नीतीश से कहेंगे आप मुख्यमंत्री हो, आप मुख्यमंत्री बने रहिए, फिर चुनाव में आपको फिर वहां मदद करेंगे, वहां आपको कैबिनेट के ज्यादा बात चाहिए, हम वहां आपको एडजस्ट करेंगे। दिल्ली में आप बहुत ज्यादा दखलंदाजी मत कीजिए। chandrababu naidu से भी यह कहा जाएगा प्रदेश में आपको जो पैसा चाहिए इन्वेस्टमेंट करने के लिए हम आपको देने को तैयार है, आपको जितने मंत्री बनाना आप अपने हिसाब से बनाइए, केंद्र आपको पूरी मदद करेगा।
ऐसा ना सर, नाक सबको अपनी ऊंची रखनी है ना।
लेकिन लेकिन आप समझिए ना, और कोई
याद कीजिए ना, Nitish kumar जब थे तो उनका मंत्री बनाना था, उन्होंने मांगे दो, इन्होंने दिया एक, तो उन्होंने कहा
इस
उसी पर।
हमको एक भी नहीं चाहिए, फिर
नहीं तो इसका कारण क्या था
और
नहीं बनाया मंत्री।
सर? बहुमत था ना इनके पास उस समय।
शिवसेना से भी जो टूटा था मामला, शिवसेना से भी मामला उसी वजह से टूटा था, मंत्री बनाने की उस पर।
हाँ बिल्कुल,
और यहां ये भी तो ध्यान में रखना है ना, हम लोग chandrababu naidu की और Nitish kumar की बात खूब कर रहे हैं। अरे भाई राजनाथ सिंह जी, नितिन गडकरी जी, क्या ये सारे लोग क्या किसी ऐसे मंत्रालय में चले जाएंगे जो एकदम से महत्वहीन होंगे?
इन सबको क्या देना है? अच्छा, ये तो चलिए बात हुई, ये तो बात हुई मंत्रालय, पोर्टफोलियो।
तो मुझे नहीं लगता कि ये भी होने वाला है।
अब जो इस सरकार के कोर एजेंडा थे उस पर आ जाते हैं। जैसे अभी मां खबर चल रही थी कि जेडीयू चाहता है परागी साहब कि आप पहले कॉमन मिनिमम प्रोग्राम बनाइए। वहां बनाते ही कॉमन मिनिमम प्रोग्राम आपके जो मुद्दे होते हैं वो डाइल्यूट हो जाते हैं, क्योंकि उसमें पहले जो जो थोड़े से भी कंटेंशियस मुद्दे होते हैं वो रफा दफा कर दिए जाएंगे। यूसीसी पर मैं सुन रहा था किसी चाहिए को, यूसीसी पर उन्होंने कहा कि अच्छा वो मैं आता हूं अभी, आ, किसी तरीके कुछ बोल भी रहे वो भी सुनाऊंगा, लेकिन उन्होंने ये कहा है कि यूसीसी पर आप कंसेंसस बनाइए, अग्निवीर पर दोबारा विचार कीजिए, बिहार के तरीके से पूरे राज्य के अंदर कास्ट सेंसस कराइए पूरे देश के अंदर। ये बात तो ऑलरेडी कह रहे हैं वो।
मुझे लेकिन देखिए, जिस प्रकार की स्थितियां बनी है उसमें भारतीय जनता पार्टी की सरकार पर दबाव तो बहुत होगा, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। लेकिन अब ये देखना है कि उसमें नरेंद्र मोदी कहाँ तक कंप्रोमाइज़ करने के लिए जाते हैं। मुझे नहीं लगता है कि नरेंद्र मोदी की जो शख्सियत है और जो सरकार चलाने का उनका तजुर्बा और जो जिस प्रकार का उनका तेवर है, उसमें वो बहुत ज़्यादा कंप्रोमाइज़ नहीं करने जाएंगे। जैसे आपने अभी बंटवारा बंटवारे की बात की, तो मैं इस बात से सहमत हूँ कि डिफेंस मिनिस्ट्री दी जा सकती है, और डिफेंस मिनिस्ट्री इसलिए दी जा सकती है कि वो एक ऐसा मामला है जिस पर आ, आ, जो है वो भारतीय जनता पार्टी के लिए राजनीतिक तौर पर नफ़ा नुकसान की बात नहीं है, लेकिन जो विदेश मंत्रालय है उसको सीधा जो है वो प्रधानमंत्री कहीं ना कहीं से उसको गवर्न करता है। इकोनॉमी जो है वो जरूर चाहेंगे कि हम अपने कंट्रोल में रखें, और होम होम मिनिस्ट्री तो जो है, ये तीन मुझे नहीं लगता है कि भारतीय जनता कंप्रोमाइज करेगी। और यहाँ तक कि स्पीकर का मामला भी, अब इस पर मान लेते हैं कि chandrababu naidu, चंद्रबाबू को नायडू को डर क्या होगा कि यही ना कि कल जाकर के भारतीय भारतीय जनता पार्टी टीडीपी को ही तोड़ करके बाहर कर दें, या Nitish kumar को डर होगा कि कहीं के सारे के सारे जेडीयू को ही भारतीय जनता पार्टी ने मिला ले।
हम्म हम्म मिला लेना में, हाँ।
तो ये तो एक विश्वास के आधार पर काम करना पड़ेगा। चूंकि बिहार के अंदर गठबंधन में इस प्रकार का है, क्योंकि बिहार में जब है तो आपको पता होगा कि जो डिप्टी सीएम है वो भारतीय जनता पार्टी के हैं, लेकिन स्पीकर का पद जो है वो भारतीय जनता पार्टी पिछली बार जो है वो रखा था। मुझे नहीं ध्यान में है कि इस बार भी स्पीकर का पद भारतीय जनता पार्टी के पास है या नहीं है, लेकिन पहले भारतीय जनता पार्टी के साथ गठबंधन में जो स्पीकर का पद होता था वो भारतीय जनता पार्टी अपने पास ही रखती थी। तो क्या उसके लिए, हाँ
अभी देखिए ये तो वक्त बदल गया, बीजेपी का थोड़ा खराब वक्त आ गया, वरना नतीजे से दो दिन पहले क्या खबर चल रही थी कि nitish kumar को सेंटर में मिनिस्टर, मिनिस्टर बना देंगे और वहां चीफ मिनिस्टर बिहार में भी बीजेपी का हो जाएगा।
नहीं नहीं देखिए, कोई इसमें ऐसी बड़ी बात नहीं थी। यदि ये भी बात होती तो कोई बड़ी बात नहीं, क्योंकि nitish kumar बहुत प्रमुख राजनीतिक व्यक्तित्व हैं और उनको यदि कोई बहुत बड़ा ओहदा यदि केंद्र में मिलता, ये बात तो nitish kumar भी जानते हैं कि उनका कोई राजनीतिक वारिस नहीं है आगे ले जाने के लिए पार्टी को, तो बहुत हद तक एक ढंग से भारतीय जनता पार्टी के साथ आने से उनका एक राजनीतिक सर्वाइवल हुआ है, रिवाइवल हुआ है रादर हम कहेंगे। आज nitish kumar एक जिसे हाशिए पर कल तक चले गए थे, कांग्रेस पार्टी ने उनको तवज्जो नहीं दी, यही कारण तो था वो छोड़ करके चले आए।
हम्म। अच्छा,
आज तो उनका कम से कम ओहदा ये सब चीज बना है।
केसी त्यागी जी का अगर कुछ अगर है स्टेटमेंट तो हम सुनवाना चाहेंगे, जरा सुनवा दीजिए केसी त्यागी जी को, क्रूशल है जेडीयू की तरफ से।
लेकर के मतदाताओं के एक हिस्से में नाराजगी रही है।
आवाज।
हाँ। हमारी पार्टी चाहती है कि विस्तार से उन कमियों खामियों को दूर किया जाए जिसको लेकर के जनता ने सवाल उठाए।
यूसीसी पर, यूसीसी पर भी क्या
यूनिफॉर्म सिविल कोड पर पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष होने के नाते विधि आयोग के अध्यक्ष श्री चौहान को मुख्यमंत्री चिट्ठी लिख चुके हैं। हम इसके विरुद्ध नहीं हैं, लेकिन जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं, चाहे मुख्यमंत्री हो, चाहे डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टीज हों या डिफरेंट सेक्ट्स हों, उनसे बातचीत करके इसका हल निकाला जाना चाहिए।
सर, जातिगत जनगणना होगी?
जातिगत जनगणना को देश की किसी पार्टी ने मना नहीं किया है। बिहार ने रास्ता दिखाया है, प्रधानमंत्री ने भी ऑल पार्टी डेलीगेशन में इसका विरोध नहीं किया है, इसलिए जातिगत जनगणना समय की मांग है और हम इसको परसों करेंगे।
सर, बिहार के स्पेशल
विशेष राज्य का दर्जा होना चाहिए।
कोई, कोई, कोई प्री कंडीशन नहीं है, अनकंडीशनल सपोर्ट है, लेकिन बिहार को विशेष राज्य का दर्जा दिया जाए, ये हमारे दिल और दिमाग में है। बंटवारे के बाद बिहार की जो दुर्गति हुई है, जो पलायन हुआ है, जो बेरोजगारी है, जब तक उसको बिहार को विशेष राज्य का दर्जा नहीं होगा, ये असमानता दूर नहीं होगी।
में बाइट चल रही है, बाइट चल रही है, बाइट चल रही है, हाँ। हम्म।
सर, अग्निवीर योजना को हटाने की मांग करेंगे क्या?
मैंने बता दिया, कोई प्री कंडीशन नहीं।
अमेंडमेंट की बात करेंगे सर या हटाने की बात करेंगे
त्यागी जी, त्यागी जी,
क्या नहीं, उसकी बातचीत होनी
अग्निवीर योजना?
त्यागी जी, त्यागी जी, आप लोग अग्निवीर योजना की विरोध करते रहे हैं पहले जब यू-, अ, इंडिया अलायंस में थे,
चाहिए। हम सजेशंस देते रहे हैं।
अभी भी विरोध जारी है।
Okay, Mr. Casey Tyagi, Mr. Casey Tyagi, one second.
सुर तो ठीक है, कह रहे हैं कि भाई हमारी कोई शर्त नहीं, अनकंडीशनल सपोर्ट है, लेकिन
सरेआम तो वैसे भी नहीं बोला जाता है, सारी चीजें जो है अंदर बोली जाती हैं कि हमें ऐसा ही करना है वैसे ही करना है और उसके बेसिस पे ही होता है।
मुझे लगता है सुर ठीक।
देखिए इसमें और एक कोऑर्डिनेशन कमेटी की मांग होगी, क्योंकि जब भी कोalition गवर्नमेंट है, हाँ बिल्कुल, क्योंकि बात रखनी होती है, जब अपनी बातें कहनी होती है तो वो कोऑर्डिनेशन कमेटी में ही कही जाती हैं।
हम्म कन्वीनर बनाना पड़ेगा एनडीए का पहले। हम्म
वो बात होगी। कॉमन मिनिमम प्रोग्राम की आप बात बोल ही चुके हैं, क्योंकि वो ये चाहते हैं कि जनता के सामने कोalition पार्टनर्स ये चाहते होते हैं कि उनके सामने साफ हो कि हम आपके किन चीजों पे साथ हैं, किन पे साथ हैं।
तीन बातें तीन बातें जो हैं बड़ी। कास्ट सेंसस पर उन्होंने कहा पूरे देश में होना चाहिए, आ, हर पार्टी चाहती है। अग्निवीर की को लेकर के बहुत दबाव बनाया जा रहा है कि अग्निवीर को दोबारा आप लोग रिविजिट कीजिए और स्पेशल स्टेटस दिया जाए दोनों राज्यों को।
यूनिफॉर्म सिविल कोड पे आगे नहीं बढ़ेंगे सर, यूनिफॉर्म सिविल कोड को होल्ड करना पड़ेगा।
हाँ जी, अब यूनिफॉर्म सिविल कोड तो मैंने भी बोला ही
यूनिफॉर्म सिविल कोड पर उनका विरोध है।
वन
नहीं, पहले तो ये बाकी
नहीं पर बोला है ना,
वन पार्टी वन इलेक्शन को भी
बात आ गया है।
कल बयान आ गया है सर बिहार में,
होगा, one day one country one election वाला भी होगा।
यूनिफॉर्म सिविल
अग्निवीर और अग्निवीर और कास्ट सेंसस,
असली असली मसला यही दोनों है, अग्निवीर और जाति गणना, जो भारतीय जनता पार्टी किसी भी स्थिति में बैक नहीं करना चाहेगी।
लल्लन सिंह का बयान कल आ चुका है इस पे।
और
जब जबकि अग्निवीर से अब लोग मान रहे हैं कि नुकसान हुआ है। नहीं नहीं
मुझे मुझे लगता है कि देखिए अलग अलग जगहों पर अलग अलग कारक रहे होंगे, लेकिन क्या सचमुच अग्निवीर की वजह से भारतीय जनता पार्टी को ऐसा कोई नुकसान हुआ, ये भी एक बड़ा सवाल है। क्योंकि इसका अगर हम देखें तो फिर दो तीन चीजें बड़ी साफ साफ आती हैं। क्या पंजाब में जिस तरह का वोटिंग पैटर्न है वो कोई अग्निवीर या उस वजह से हुआ? क्या जम्मू कश्मीर में उमर अब्दुल्ला हार गए तो कोई अग्निवीर है? क्या उड़ीसा में भारतीय जनता पार्टी जीत गई तो इनमें से कोई कारक काम आता है? क्या आंध्र प्रदेश में नायडू फिर से आ गए तो इनमें से कोई कारक आता है तो प्री पोल अलायंस में थे?
नहीं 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 ना मैं उससे सहमत नहीं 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 एक इसका
क्या तमिलनाडु में मत प्रतिशत बढ़ गया तो इनमें से कोई कारक काम आता है? मेरा ये मानना है कि अब भारतीय जनता पार्टी को, जिसको कहते हैं ना, तय करना पड़ेगा कि
मैं
हर्षवर्धन जी
किन इश्यूज को लाइमलाइट में लाना देना चाहती
हाँ, एक सेकंड, आप सहमत थे, जल्दी सब ब्रेक लेना गुरुजी।
हाँ हर्षवर्धन जी बस उसमें अंतर थोड़ा इतना है कि जो आंध्र प्रदेश है वहाँ पर अग्निवीर जैसा मामला बहुत कम है।
हाँ
बिहार में भयंकर है, यूपी बिहार में, यूपी प्रदेश,
मूलतः ये बिहार, उत्तर प्रदेश,
बिल्कुल
हरियाणा, बस
जाटलैंड, हरियाणा इन सब में है।
है।
मैं
लेकिन फिर भी आप कह सकते हैं,
यहाँ का बड़ा मैटर है ये
दूसरी चीजें का इसमें ऐड करूँ,
लेकिन आप कह सकते हैं कि भाई हिमाचल के बहुत सारे लोग आर्मी में जाते थे, है, उत्तराखंड के बहुत सारे आर्मी में जाते थे, वो दोनों सीट जो
हम्म वो सारे देखिए, पर
जाना ही जाता है उत्तराखंड से।
है, नहीं नहीं वो दोनों जीते जीत गई हैं।
सरकार के भीतर भी
लेकिन लेकिन ये डिपेंड करता है, देखिए हर जगह सोशल कोएलिशन फिर अगेन एक बड़ा फैक्टर होता है। जैसे आप राजस्थान में बहुत सारी सीटें हार गए हैं तो क्या अग्निवीर
ब्रेक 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 सर ब्रेक।
देखिए अग्निवीर के
का प्रभाव पड़ा? लेकिन फिर एक
देखिए सर ब्रेक
मामले में
काउंटर होता है, नहीं नहीं
लेना पड़ेगा, मजबूरी है मेरी।
ऐसा
काउंटर काउंटर ये हो जाता है कि भाई विधानसभा में तो जीत करके
दो तीन बातें देखिए, दो
चलिए राजस्थान पे
आया।
बात दो बात देखिए अग्निवीर पर दो बात कह रहा हूं, फिर हम लोग ब्रेक ले लेंगे।
बात करेंगे इसका।
एक पहला, अग्निवीर से पीछे हटना इस सरकार के लिए नाक का सवाल बन जाएगा।
सरकार खुद ही बोल रही है कि हम उसको जो है रिव्यू करेंगे, सरकार
सर। कोई नाक का सवाल नहीं है।
नहीं, बाद में करेंगे ना, बाद की वो
के भीतर बात हो रही है ना।
तीन
तो
सवाल नाक के सवाल
कृषि सर,
बाद की बात है, नाक का
का नहीं,
तीन कृषि कानून
सवाल है सर, क्यों नहीं है?
सवाल पॉलिसी का है।
वापस लिए थे ना, सौरभ
आप
अब आज
सर
दबाव एक आप आप दबाव में किसी के कोई अपनी स्कीम और इतनी
सरकार खुद कह रही है।
लिया है ना, लिया है ना सर, तीन कृषि कानून वापस लिए थे ना, तीन कृषि कानून वापस
क्रूशियल स्कीम वापस ले लेंगे, ये बहुत खराब दिखेगा सरकार के लिए। दूसरा
कृषि
ले लिए थे दबाव में।
दूसरा दूसरा, अगर आप इस अगर आप इस पर दोबारा विचार करना करना ये भी कहते हैं कि हम विचार करेंगे, तो क्या कहा जाएगा?
कानून वापस
देश के देश का इतना बड़ा फैसला जो सीधे सीधे देश की सुरक्षा से जुड़ा था, आपकी भर्ती से जुड़ा था सेना की, उस वक्त आपने विचार नहीं किया था क्या?
तो भर्ती में कम हुई हुई ना,
उस वक्त आपने क्या सोचा था? फिर सरकार ने उस वक्त जो किया बहुत सोच समझ के किया।
नहीं, मैं मैं नहीं नहीं, मैं इसमें, मैं सिर्फ दो, बस दस सेकंड, दो सेकंड जोड़ना चाहता हूं।
अगर
उसमें जो अवधि है, जो अभी की अवधि है, उसमें चार साल से ये हो सकता है कि आठ साल के लिए कर दें।
चार साल बाद।
दूसरी बात, जो जो 25 प्रतिशत का है मामला, अभी की 25 प्रतिशत रिटेन करेंगे वो।
सर ये राजनीतिक दबाव में किया जाएगा तो बड़ा खराब संदेश जाएगा।
बिल्कुल बिल्कुल खराब संदेश जाएगा इसमें, इसका कोई बचाव नहीं है अगर ये वापस
इसका मतलब आपने उस वक्त होमवर्क नहीं किया था, पूरा मजाक थोड़ी है, सेना से जुड़ा मामला है भाई।
बात तो ये हो रही है।
जाएगा।